शिवसेना नेता संतोष परब पर हिंसक हमले के मामले में केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के पुत्र व विधायक नितेश राणे की गिरफ्तार होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। सिंधुदुर्ग जिला सत्र न्यायालय में गिरफ्तारी पूर्व जमानत के लिए नितेश राणे ने याचिका दाखिल की है। मंगलवार को इस अर्जी पर सुनवाई हुई। अदालत आज बुधवार को इस पर सुनवाई करेगा, इसलिए नितेश राणे को जेल होगी या बेल, इसका फैसला आज बुधवार को होगा।
हालांकि शिवसेना के शीर्ष नेतृत्व यानी उद्धव ठाकरे और केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के बीच 36 का आंकड़ा आज से नहीं है। नारायण राणे हो अथवा उनके पुत्र नितेश राणे, दोनों ही उद्धव ठाकरे व शिवसेना पर शाब्दिक वार करने में हमेशा आगे रहते हैं। इस बार मामला यूं बिगड़ा जब विधायक नितेश राणे ने आदित्य ठाकरे के खिलाफ विधान भवन में तथाकथित टिप्पणी कर दी और यहीं से नितेश राणे की फील्डिंग लगाना शुरू हो गया। शिवसेना बीजेपी विधायक नितेश राणे के खिलाफ काफी आक्रामक दिखाई दे रही है। नितेश राणे को अरेस्ट किए जाने की मांग करते हुए उनकी ओर से पुलिस स्टेशन में शिकायत भी दर्ज की गई है। वहीं केंद्रीय मंत्री नारायण राणे के विधायक बेटे नितेश राणे ने सिंधुदुर्ग जिला सत्र न्यायालय में गिरफ्तारी पूर्व जमानत के लिए याचिका दाखिल मंगलवार को इस अर्जी पर सुनवाई हुई। कोर्ट अब आज बुधवार को इसकी सुनवाई करेगा। मंगलवार को जिला प्रमुख न्यायाधीश एस वी हांडे के सामने नितेश राणे की गिरफ्तारी से पूर्व जमानत अर्जी पर सुनवाई शुरू हुई। साढ़े तीन घंटे तक चली सुनवाई के बाद शाम साढ़े छह बजे कोर्ट ने सुनवाई बुधवार को फिर जारी रहने की बात कहते हुए सुनवाई खत्म की। अब आज अदालत का क्या फैसला आता है, इस पर अनेकों दिग्गजों सहित आमजनों की नजरें लगी है।